आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीजो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ The period from birth to the natural death of an organism represents हुझा गया है कि organism का एक जो period होता है birth देले के natural death तक उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं तो जाले देखते हैं कि कौन सो option यहाँ पर correct है तो first है यहाँ पर reproductive phase reproductive phase का बात करें तो यह एक maturation phase होता है in the life cycle जहाँ पर क्या होता है कि sex organs activated होते हैं और इस time पर जो reproductive system है वो भी यहाँ पर चालू हो जाता है और offspring produce करने के लिए अब यह organisms काबिल बन जाते हैं next है life cycle तो life cycle basically बोला जाता है जो different stages involved होते हैं जिसे for example हम कह सकते हैं कि किसी किसी में egg से produce होता है larva पर produce होता है यहाँ पर adult तो यह जो different stages है इसको हम लोग life cycle हिसाब से content कर सकते हैं लेकिन life span जो होता है यह basically ऐसा criteria है या फिर हम ऐसा period कह सकते हैं जो की cover करता है birth से लेके death तक तो इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पर life span जो है वही correct होगा according to the question बाकि अगर देखा जाये तो next lifestyle और lifestyle जो होता है यह basically हम लोग किस तरीके से रहते हैं किस food को intake करते हैं किस house में रहते हैं किस तरीके से कपड़े पहनते हैं इन सभी को represent करता हैं तो according to the question जो यहाँ पर पूछा क्या है उस हिसाब से life span जो है वही एक period होता है जो कि birth से लेके death तक कहा जाता है यह आपर गिना जाता है और इसी लिए हम लोग life span को ही यहाँ पर टिक कर लेंगे